इंड निव्स इंजिनियर नागपूर सेंटर की ओर से दोद्यूसियर कॉलिटी पोर्केस 2020 नामक सेमिनार का आईजिन क्या क्या है इस सेमिनार का उड़का टैन शनिवार को रुलांस कमपनी की नागपूर M.D. संपत कुमार इनके प्रमुक उपस्तिति में क्या क्या सेमिनार का ये 17 वा साल है इस सेमिनार में कॉलेज छाटों के लिए प्रतियोगिता का आयचन क्या है इस प्रतियोगिता में विविश शहर के 32 देम और हिस्सालिया है इनके तरफ से ये 17 वा साल है कि जब आल इंडिया सेमिनार कॉलिटी प्रोग्रेस इंस्टिशन ओफ इंजिनेर्स नागपूर में और्गनाइज हो रहा है ये 1st और 2nd February को यहाँ पर और्गनेज हो रहा है और ये जिसे सेमिनार जो है ये विन-विन सीचुशन वाला है 17 साल इसको continue होने के लिए सबसे बड़ी चीज जो है कि यहाँ पर जो teams participate करते हैं जो delegates आते हैं वो खुद होके आते हैं उनको pursue करने की जुरुत नहीं पड़ती क्योंकि उनको पता है कि यहाँ पर जो हमारे यहाँ जो माहूल रहता है एक फैमिली का माहूल है एक टीम का माहूल है और इसमें participate करने के लिए वो बहुत उत्सुक रहते हैं इस साल इस सिमिनार में 32 टीम जो है वो participate कर रही आल अवर इंडिया से कुछ टीम्स जो है वो बीचेल के हरिद्वार से आ रही है अशोक लेलान से आ रही है जेस डव्यू करमेशोर से आ रही है खापर खिड़ा, कुराडी, चंदरपूर थर्मल पाउर से से आ रही है एंटीपी से मवदा से आ रही है पारस थर्मल पाउर से से आ रही है बुसाल थर्मल पाउर से से आ रही है अलग-अलग वह तो तर्टी टुटीम्स एक साथ यहां पर जो अपने उन्होंने साल भर जिस प्रोजेक्ट पे काम किया इंडिस्ट्री में उस प्रोजेक्ट के बारे में वो बताएंगे और उस पे से जो जजसे डिसाइड करेंगे कि कौन सी टीम को प्राइज देना चाहिए और कौन सी को एप्रिशेट करना चाहिए। अपने अपनी केस्टेडी, अपने अपनी विचार यहां पर रखते हैं और उनका जो पोटेशेल है उनकी कियो काम का उसके अनुसार हम उसको वर्गी कुरूद करते हैं और फिर उसमें उनको हम ग्रेड़ देते हैं प्राइज़ देते हैं गए सतरा साल से यह एक्टिविटी सोसाइटी के लिए बहुत उपयोगी सिद्ध हुई है कॉलेजिस के, MBA कॉलेजिस के, इंजिरिंग कॉलेजिस से बच्चे यहां पर आते हैं अपना प्रोजेक्ट डिस्प्ले कराते हैं और उनको यहां से नही नही आइडिया मिलती है और इंडेस्टिपीपल से उनको प्रांस में मिलता है